अलिगर्ड में ब्रांडेट कंपनियों के नाम पर नकली तालों का धंदा जोरों से पनप रहा है। जैगंज इस्तित महला पठान की धोबी वाली गली में विजे अन ब्रांड के नाम से फैक्टरी में नकली ताले बनाय जा रहे थे। सासनी गेट पुलिस ने चापा मार कर पिकेजंग मेटेरियल का जखीरह बरामत किया है। फैक्टरी मालिक फरार बताया जा रहा है। पुलिस ने फैक्टरी मालिक के विरुद कॉपिराइट एक्ट में मुकदमात दर्च किया है। दरशल रगवीर पुरी निवासी इशांक बंसल की लॉक्स एड़ लॉकिंग इंडिया नाम से फर्म है जिसमें विजियन ब्रांट के नाम से ब्राज का फनीचर लॉक तयार किया जाता है इशां के अनुसार 6 सितंबर की रात उन्हें जानकारी मिली उनकी ब्रांट के ताले बाजार में खपाई जाते हैं इसकी पैकेजिंग मेटेरियल का ओडर रसल ने उन्हें रंगी हाथ पकड़ लिया इसके सुचना पुलिस को पहले ही दे दी थी इनसे पूस्ताच के बाद पठान महला में फैक्टरी पच्छा पमारा जहां से नकली माल तयार करने वाला मास्टर वाइंड अथर खान फरार हो गया उनके दो लड़के पुलिस ने हिरा प्रिंटिंग्स पकड़ी गई है जो के विजेन लॉक्स के नाम से बन नहीं थी काफी समय से और इसको हमने पठान महला से निवासी अथर खान के यहां से इनको इसको पकड़ा है और काफी सारी डाइज वगरा प्रिंटिंग मटीरियल यह सब काफी सारी चीजिए पकड़ रही है, वहां मैं नहीं बता पूँगा, अभी मेरे को एक जगए की जानकारी मिली यह वहां मैंने नहीं कारवाई करी है है डाईज पकटी गहीं है जो के प्लेट्स पकटी गहीं है जिनसे पैकिंग चपती है और प्रिंटिंग होती है वो पकडी गहीं है तो काफी सरा विटिकल्प बगड़ा है इस नाम से मेरी फिरम है विजयन लोक्स मेरी ब्रैंड और 1960 से हमारा काम है ये इसांग बंसल मेरी वैक्टरी है गुलरोट शक्तिनगर झानो कर दिद्ञिदास by यह को